अगर आप ग्राजवेट हैं तो आपके लिए भारत सरकार में नौकरी पाने का शांदार मौका है स्टाफ सिलेक्शन कमिशन SAC ने कमबाइन ग्राजवेट लेवल एक्जामिनेशन 2019 के लिए फॉर्म निकाला है इसमें कई पदों पर सरकारी नौकरी के लिए वेकेंसी निकली है अगर आप इस परिक्षा में शामिल होने के लिए जरूरी योगिता को पूरी करते हैं और इसमें रूची रखते हैं तो आपके लिए 22 नवेंबर 2019 से पहले ऑनलाइन अपलाइ कर सकते हैं वेकेंसी की मुख्य बातें पद का नाम कंबाइन ग्राजुट लेवल एक्सामिनेशन 2019 खाली सीटों की संख्या फिक्स नहीं है पेस केल 5200 से 20200 तक 9300 से 34800 रुपे तक है योगिता ग्राजुएशन आयू सीमा 18 से 27, 30 और 32 वर्ष तक है नौकरी करने की जगे पूरे भारत में आप कहीं पे भी कर सकते हैं यहां पर आप उनलाइन अपलाए करें परिक्षा फीज इस फॉर्म को भरने वाले जनरल और OBC कैटिगरी के कैंडिडेट को परिक्षा फीज के तौर पर 100 रुपे जमा करने हैं फीज पेमेंट डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग या SBI बैंक चलान के जरिए कर सकते हैं इसके अलावा महिला कैंडिडेट, SAC, ST और X-Serviceman को कोई परिक्षा फीज जमा नहीं करनी हैं जरूरी तारिक हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए प्रिया ट्रावल लाइट